अपने आसपास पेड़ पौधे हम सभी को पसंद आते हैं और चाहते हैं कि एक छोटा सा खूबसूरत सा garden हम भी क्रिएट करें, अपने आसपास एक छोटा सा garden बनाएँ जिससे कि काफ़ी खूबसूरती हम अपने घर में, बालकनी में, टेरेस garden पे ले सकें। तो फ्रेंड्स, अगर गार्डनिंग की शुरुआत करना चाह रहे हैं तो आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होने वाला है, जिसमें कि मैं आपके साथ SHARE करूंगी काफ़ी सारे ऐसे पौधे जो कि बहुत ईजी टू ग्रो होंगे, आसानी से आप उन्हें मेंटेन कर सकेंगे। और स्टार्टिंग पीरियड में जो पौधे अक्सर ख़राब हो जाते हैं, जिसकी वजह से हम काफ़ी बार हताश हो जाते हैं, पौधा और लगाना छोड़ देते हैं। तो आज की वीडियो में मैं आपके साथ हार्डी पौधे SHARE करूँगी जो कि आसानी से मरेंगे नहीं, आसानी से ख़राब होंगे नहीं और बहुत लंबे समय तक आपके पास वो पौधे बने रहेंगे। और आप थोड़ी सी केयर कर लेंगे तो वो पौधा अच्छी तरीके से ग्रो हो जाएगा और इन फ्यूचर आपके साथ वो लंबे समय तक रहेगा। तो स्टार्टिंग पीरियड में हमें कौन से पौधे लेने चाहिए जिससे कि हमें ज़्यादा देखभाल नहीं करनी पड़े, आज की वीडियो टोटली इस टॉपिक पे ही है। Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत बहुत अच्छे से होंगे। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपके साथ ऐसे हार्डी पौधे SHARE करने वाली हूँ जो कि गार्डनिंग की शुरुआती पीरियड में आप इसे लगा सकते हैं, जो कि बहुत अच्छी ग्रोथ लेता है, बहुत अच्छी तरीके से आपके garden को खूबसूरत बनाने में आपकी मदद करेगा और साथ ही साथ हार्डी होने की वजह से ये पौधे जल्दी ख़राब नहीं होंगे। तो इनमें से फ्रेंड्स, अगर आप फूलों वाले पौधे लगाना चाहते हैं तो आज की वीडियो में सबसे पहला जो पौधा है वो है फ्रेंड्स मैक्सिकन पिटूनिया। आने वाले गर्मियों के मौसम और बारिश के मौसम में ये पौधे बहुत अच्छी सी फ्लावरिंग करने वाले हैं, तो इस पौधे को ज़रूर लगाएं। इसमें दो वेराइटी आती है, टॉल और शॉर्ट। आपके पास जैसी जगह हो उस हिसाब से आप इस पौधे को ग्रो कर सकते हैं। कटिंग से आसानी से लग जाता है, इसमें सीड्स भी बनते हैं, उससे भी नए पौधे आप तैयार कर सकते हैं। तो मैक्सिकन पिटूनिया गर्मी और बारिश के मौसम में हैवी फ्लावरिंग करने के लिए सबसे बेस्ट है। ये पौधा ज़्यादा देखरेख की रिक्वायरमेंट नहीं रखता है, बहुत ही इजी टू ग्रो है, तो आप इस पौधे को लगा सकते हैं। अगला पौधा है फ्रेंड्स यूफोरबिया का। यूफोरबिया के पौधे को भी जरूर आप अपने garden में ऐड करिए, क्योंकि ये भी एक ऐसा ही खूबसूरत और हार्डी पौधा है जिससे कि देखरेख की जरूरत नहीं होती है। पानी की रिक्वायरमेंट बहुत कम मांगता है, इसीलिए अक्सर हम इसे छोटे पॉट में लगाते हैं। तो कोशिश करिए छोटे पॉट में ही लगाने का। और मिट्टी जब भी तैयार करें तो मिट्टी वेल ड्रेन बनाइए, उसमें रेत मिलाइए जिससे कि पानी गमले में ना रुके। और कोई भी पौधा फ्रेंड्स, एक चीज़ ध्यान रखिए, जब भी पौधा मरता है मैक्सिमम टाइम ओवर वाटरिंग से ही मरता है। पानी कम होने से पौधा स्ट्रेस में ज़रूर जाता है, पत्तियाँ पीली पड़ेगी, सूखेगी थोड़ी सी, लेकिन पौधा जल्दी नहीं मरता है। लेकिन अगर ओवर वाटरिंग हो जाता है तो पौधे की जड़ें ही गल जाती है, जिसकी वजह से वो पौधा जल्दी मर जाता है। तो पौधे को हमेशा देख के पानी दे, जिस पौधे की जैसी रिक्वायरमेंट हो वैसी दे, तो पौधा आपका कभी ख़राब नहीं होगा। और ये यूफोरबिया क्योंकि कैक्टस वैरायटी का पौधा है और कैक्टस को पानी की रिक्वायरमेंट कम होती है, इसीलिए इस पौधे को कम पानी दे। उसका सबसे अच्छा सोल्यूशन ये है कि आप इसे छोटे पॉट में लगाएं। अगला पौधा फ्रेंड्स अडेनियम का। अडेनियम भी एक हार्डी पौधा होता है, इसमें बहुत सारी वैरायटी आती है फ्रेंड्स, लेकिन जो स्टार्टिंग पीरियड में अगर आप लगाना चाहते हैं तो आप इसकी देसी वाली वेराइटी लगाइए जिसमें सिंगल पेटल के फूल आते हैं। तो इस पौधे को ज़रूर ग्रो करिए। इसको भी फ्रेंड्स छोटे पॉट में लगाइए और पानी कम से कम दीजिए। मिट्टी तैयार करें तो मिट्टी में आधा हिस्सा रेत मिलाइए और पानी इसमें जब तक मिट्टी पूरी तरीके से सूख नहीं जाए तब तक मत डालिए, तो ये पौधा बहुत अच्छी तरीके से ग्रो करेगा। नेक्स्ट पौधा है फ्रेंड्स बोगनविला। ये भी एक हार्डी पौधा है, इसे भी ज़्यादा देखरेख की ज़रूरत नहीं होती है। पानी की रिक्वायरमेंट इस पौधे को बहुत कम है, यानी आप ऑल्टरनेट डे इसमें पानी दे सकते हैं, एक दिन छोड़ छोड़ के पानी दीजिए। इसमें रेगुलर पानी देंगे तो पौधा ख़राब नहीं होता है, लेकिन पौधे में फूल की बजाय पत्तियाँ ज़्यादा होगी, तो आप अगर फूल ज़्यादा चाहते हैं तो इसमें पानी थोड़ा कम दें। जो पौधा फ्रेंड्स वो है हिबिस्कस का पौधा। हिबिस्कस की जो देसी वाली वेराइटी होती है काफ़ी हार्डी होती है। इस पौधे में मिलीबग की प्रॉब्लम ज़रूर होती है, लेकिन वो भी आप अगर डेली बेसिस पे इसकी केयर करते रहेंगे या देखते रहेंगे, मिलीबग लगते ही आप उसे पानी की स्प्रे से या सॉफ्ट वाटर से या नीम ऑयल से स्प्रे करेंगे तो मिलीबग भी नहीं लगता है। जैसे कि मैं डेली बेसिस पे मेरे पौधे की देख रेख करती रहती हूँ तो ये प्रॉब्लम मेरे garden में बहुत कम देखने को मिलती है। तो आप हार्डी पौधे में आप हिबिस्कस के पौधे भी लगाइए, लेकिन आप देसी वाले पौधे लगाएंगे तो वो बेस्ट रहेगा। अगला पौधा फ्रेंड्स आप टिकोमा ज़रूर लगाइए अपने garden में, क्योंकि ये जो आने वाले गर्मियों का सीज़न है ये बहुत अच्छा मौसम होता है फूलों के लिए और टिकोमा में बहुत सारी वैरायटी आती है और सारी वैरायटी में आपको अच्छे फूल मिल जाएंगे। जैसे ये ऑरेंज टिकोमा देख सकते हैं आप, आ, इसकी प्रॉपर केयर होने के बाद तुरंत ही इसमें फूल आना स्टार्ट हो गया है। ये है येलो टिकोमा, इसमें भी काफ़ी अच्छे फूल आना स्टार्ट हो गया है। तो टिकोमा में जितनी भी वेराइटी है पूरी गर्मी आपको अच्छे फूल मिल जाएंगे और बहुत ज़्यादा देख रेख नहीं करना पड़ता है, सिर्फ टाइम टाइम पर हमें इसे पानी देना है और पूरे दिन की धूप में रखना है। नेक्स्ट पौधा है फ्रेंड्स ये जैस्मिन का। जैस्मिन में बहुत सारी वैरायटी आती है तो आप इसे लगा सकते हैं। आप देख सकते हैं सारे इस टाइम में काफ़ी अच्छी सी कलियां आ गई है और फूल खिलते ये पौधा कितना ही खूबसूरत हो जाएगा। तो प्रॉपर केयर सही टाइम पे होने पे पौधा सही टाइम पे अच्छी ग्रोथ ले लेता है। तो इस पौधे को भी लगाइए, ज़्यादा देख रेख नहीं करनी पड़ती है, बस टाइम टाइम पे हमें इसे पानी देना है और प्रॉपर धूप में इसे रखना है। नेक्स्ट फ्रेंड्स हार्डी पौधे में आता है ग्लैडिया का पौधा। ये पौधा एकदम रफ एंड टफ पौधा है। जैसे इसके फूल सूख जाएँ उसमें होते हैं इसके सीड्स, ये देख सकते हैं। इसे मिट्टी में डालते रहिए, आपके garden में हमेशा ये पौधा बनते रहेगा और ये पौधा कभी नहीं ख़त्म होने वाला पौधा है। अपने आप ही मेरे garden में हर जगह ग्रो होते रहता है और इस तरीके से खूबसूरत फूल देते रहता है। सिर्फ इसे पानी की रिक्वायरमेंट होती है जो कि हमें टाइम टाइम पे देना है, उतने में ही ये हमारे garden में बहुत अच्छी सी फ्लावरिंग करता है। नेक्स्ट पौधा है फ्रेंड्स विंका। विंका की जो हाइब्रिड वाली वेराइटी होती है उसे तो फिर भी थोड़ी देख रेख करनी पड़ती है, लेकिन जो ये देसी वाली वेराइटी है बहुत ही हार्डी होती है, तो इसे ज़रूर लगाएं क्योंकि ये पौधा बिना देख रेख के आपके garden में बहुत अच्छी सी फ्लावरिंग करने के लिए बेस्ट है। अगला हार्डी पौधे में आता है फ्रेंड्स कनेर का पौधा। कनेर के पौधे को भी आप देखेंगे कि बहुत ही आसानी से लोग इसे ऐसी जगह ग्रो कर लेता है जहाँ की कोई देखरेख करने वाला नहीं है। और यहाँ पे देख सकते हैं ये मैंने दो अलग अलग पैटर्न में कनेर के पौधे को ग्रो किया था। काफ़ी खूबसूरत लुक आ गया है और अब इसमें फ्लावरिंग का टाइम है, इसीलिए अब इसमें फूल भी आएँगे। तो प्रॉपर केयर करने के बाद इसमें फूल भी बहुत जल्दी आने लगते हैं। कटिंग से पौधा बहुत आसानी से लग जाता है, इसमें सीड्स भी बनते हैं तो सीड्स से भी ये पौधा आसानी से लग जाता है और इस पौधे में भी फ्रेंड्स कोई देखरेख नहीं करनी पड़ती है। अगला पौधा है फ्रेंड्स सनफ्लावर का। सनफ्लावर के पौधे को भी फ्रेंड्स कोई देखरेख नहीं करनी पड़ती है। मेरे garden में सनफ्लावर का पौधा अपने आप ही ग्रो होता है और फ्लावरिंग करता है और इस तरीके से garden की खूबसूरती को बढ़ा के रखता है। तो फ्रेंड्स आप सनफ्लावर के पौधे को भी लगाइए, लेकिन कोशिश करिए कि मिनिएचर वेराइटी लगाएँ जिसमें कि हमेशा आपको फूल देखने को मिलेगा और मैक्सिमम फूल इसमें आपको मिल जाएँगे पूरी गर्मी। नेक्स्ट पौधा है फ्रेंड्स अपराजिता का पौधा। ये एक बेलनुमा पौधा है जो गर्मियों के मौसम में बहुत अच्छी सी फ्लावरिंग करेगा, बहुत अच्छी ग्रोथ लेता है और पूरी गर्मी बरसात अच्छी ग्रोथ के साथ अच्छी फ्लावरिंग देता है। तो अपराजिता के पौधे को ज़रूर लगाएँ। दो तीन कलर में ये नॉर्मली हमें मिल जाता है और इजी टू ग्रो है। इसे तीन से चार घंटे की धूप पर ऐसे कंडीशन में रखेंगे तो ही इससे आप बहुत अच्छे फूल ले सकेंगे। नेक्स्ट पौधा है फ्रेंड्स चांदनी का। चांदनी की कोई भी वैरायटी हो, बहुत हार्डी पौधा होता है, इजी टू ग्रो होता है, इसमें ज़्यादा देख रेख की ज़रूरत नहीं पड़ती है और पौधा अपने हिसाब से ग्रो होते रहता है। और आप देख सकते हैं सिर्फ मैंने फरवरी में इसमें खाद ऐड किया था, उसी से ये पौधा आप देख सकते हैं कितनी अच्छी ग्रोथ ले चुका है, कितनी सारी कलियाँ इसमें बन रही है, एक एक स्टैम में काफ़ी सारी कलियाँ बन रही है। ये मेरा मल्टी पेटल वाला है और बहुत ही हार्डी होता है चांदनी का पौधा, जिसे कि आप ज़रूर अपने garden में ऐड करिए। ये पौधा कटिंग से भी बहुत आसानी से लग जाता है। अगला पौधा है फ्रेंड्स मधुकामिनी का। मधुकामिनी के पौधे भी फ्रेंड्स बहुत हार्डी होते हैं और बहुत ही इजीली आप इससे अच्छे फूल ले सकते हैं। आसानी से आप इसे कहीं पे भी ग्रो कर सकते हैं, आप ग्राउंड में भी ग्रो कर सकते हैं, आप चाहें तो आप इसे पॉट में भी ग्रो कर सकते हैं। इसके फूलों से बहुत अच्छी सी खुशबू आती है और ईजी टू ग्रो है, तो इस पौधे को भी आप ज़रूर लगाएं। नेक्स्ट पौधा है फ्रेंड्स एलामांडा का। एलामांडा में बहुत सारी वेराइटी आती है, तो ये मेरे पास रेड कलर का बुश वाली वेराइटी है। और यहाँ पे देखेंगे फ्रेंड्स ये मेरे पास येलो वाली जो climbingplant होती है ये वो है और सारी अच्छी तरीके से प्रूनिंग करने के बाद ये पौधा अच्छी ग्रोथ पे आ चुका है। तो इस तरीके से एलामांडा के, तो फ्रेंड्स एलामांडा के पौधे को आप ज़रूर ग्रो करिए, बहुत ही अच्छे से फ्लावरिंग और हैवी फ्लावरिंग आपको देखने को मिलेगी, वो भी बिना देखभाल के। टाइम टाइम पे सिर्फ पानी देना है और हर महीने इसे एक मुट्ठी खाद दे देंगे तो उसी से ये पौधा हैवी फ्लावरिंग करने लगता है। तो इस पौधे को भी ज़रूर लगाएं जिससे कि आप अपने garden में मैक्सिमम फूल ले सकें। तो इस तरीके से फ्रेंड्स ये काफ़ी सारे पौधे हैं जिन्हें कि हम लगा के बहुत ही कम देख रेख में बहुत ज़्यादा हैवी मात्रा में फ्लावरिंग ले सकते हैं और garden को खूबसूरत बना सकते हैं। अगर समय की कमी है या फिर देख रेख कर नहीं कर सकते हैं तो गार्डनिंग शुरुआत में यानी स्टार्टिंग पीरियड में आप इन पौधों को लगा के अपना गार्डनिंग शुरू कर सकते हैं और खूबसूरत garden बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज के लिए तो फ्रेंड्स ये था आज का वीडियो। आई होप आपको पसंद आया हो। पसंद आए तो फ्रेंड्स एक लाइक ज़रूर करिए और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं और अभी तक मेरे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किए फ्रेंड्स देन प्लीज़ प्लीज़ इसे SUBSCRIBE भी करें, साथ में बेल बटन भी दबाएं जिससे कि आगे मैं जो भी वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले किसी वीडियो में नई किसी इंटरेस्टिंग सी जानकारी के साथ। Okay then bye.